आज माता रानी अपने भक्तों पर अति प्रसन्न है, इसीलिए वो अपनी कृपा की बरसात कर रही है। माता रानी अपने बच्चों से कहती है, मेरे बच्चे कैसे हो मेरे बच्चे, आओ आज मैं तुम्हें कुछ देने आई हूँ। अपने दोनों हाथ मेरे हाथों में दे दो, ताकि जीवन के किसी भी राह में तुम डगमगाना मत। तुम जब गिरने लगोगे तो तुम्हारी माँ तुम्हें थाम लेगी। याद करो मेरे बच्चे, एक बार तुम भारी संकट में पड़ गए थे। तुमने आंखें बंद करके मेरे नाम का स्मरण किया था और फिर मेरी अद्भुत और अदृश्य शक्तियाँ तुम्हें मदद के लिए चल पड़ी थी। तुम जब भी मुझे पुकारते हो, तुम्हारी पुकार मुझ तक पहुंचती है। मैं तड़प उठती हूँ तुम्हारी मदद करने के लिए। तुम मेरे प्यारे बच्चे हो। तुम्हारी जीवन शैली, तुम्हारे जीने का तरीका, तुम्हारी सोच, सबसे मैं बहुत प्रसन्न हूँ। तुम ईमानदारी के रास्ते पर चलते हो, अपने हक को छोड़कर भी दूसरे का कल्याण करते हो। और जब जब तुम ऐसा करते हो, मेरी अनुकंपा और ज़्यादा बरसती है तुम पर। आगे भी मैं हमेशा तुम्हारा साथ देती रहूँगी। तुम भूल कर भी गलत राह का चुनाव मत करना, विपत्ति में कभी हार मत मानना, क्योंकि तुम्हारी माँ तुम्हें ना लड़खड़ाने देगी और ना ही गिरने। जब भी राह चुनो, सत्य की राह चुनो। जब भी कदम बढ़ाओ, सफलता की तरफ कदम बढ़ाओ। धन धान्य बरसे तुम पर, ऐसा मेरा आशीर्वाद है। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। खुश रहो मेरे बच्चे।